राशी मेश आज आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा जिन्दगी हमें हर मोड पर कुछ ना कुछ सीख देती है इसलिए जीवन की हर चुनोती से हमें कुछ ना कुछ सीख लेनी चाहिए वैसे भी नए नए अनुभव करना आपको बहुत पसंद है राशी मेश आज आपको चाहिए कि साथी के साथ रोमैंडिक मूड में बैठ कर एक दूसरे की उन समस्याओं को सुने जिनसे वह आपको अवगत कराना चाह रहा है आज शांत स्थान पर साथ बैठ कर आपसी मदभेदों को मिटाएं और अपनी भावनाओं से साथी को अवगत कराएं जिनसे आपका आपसी रिष्टा और मजबूत हो जाए राशी मेश करियर आत्म विश्वास में वृध्धी ही आपकी व्यावसाइक सभलता की कुनजी है खुद को नेता साबित करने के लिए आपको चुनोतियों को स्वीकार करने के लिए तयार रहना चाहिए काम को चलाने की आपकी आदत के कारण आपके काम का बोज वो मानसिक दवाव बहुत बढ़ सकता है इसलिए खुद पर भरोसा रखे और पूरी महनत से काम करें विद्यार्थियों के लिए आज का दिन हलचलों से भरा है बहुत कड़ी महनत के बाद भी शायद आपको स्कॉलर्शिप न मिले अपने सभी जरूरी खर्चों के लिए पैसा जुटाना आपके लिए असंभव नहीं पर मुश्किल जरूर होगी फिर भी अपने सामर्थ के हिसाब से जितना बेहतर कर सकें करते रहें किसी भी लापरवाही के कारण कोई घटना घट सकती है इसलिए सावधानी बरतें आज आपको ध्यान देना होगा कि आपको बेहत सावधानी बरतनी है ताकि कोई दुरघटना न घटे आपकी लापरवाही से कोई धुर्गट ना हो सकती है जिसकी वजह से आपके वाहन और आपको चोट लग सकती है आज आपको ज़्यादा सावधान रहने की आवर्शकता है अपनी उम्र के लोगों के बीच आपकी छवी को चार चान लग जाएंगे आज कुछ नई जिम्मेदारियां न सिर्फ आपके लिए आएंगी बलकि इनाम भी लेकर आएंगी अपनी इस पहचान और सम्मान का पूरा मजा लें लेकिन ध्यान रहे कि आप किसी भी तरह अपनी छवी धूमिल ना होने दें एक नए साथी के लिए आपके मन में रोमैंटिक विचार उत्पन होंगे आप यदि इस दोस्ती को आगे ले जाना चाहते हैं तो घबराईए मत चुकि ये समय रोमैंटिक संबंधों के विकास के लिए उत्तम है आज आपको व्यवसाइक सफलता मिलेगी विदेशी संबंधों से लाब संभावित है अगर अपने काम से संबंधित विदेश में आप किनी लोगों को जानते हों तो देखें कि उन लोगों के द्वारा आपको कौन से व्यवसाइक अवसर मिल सकते हैं अगर आपको कोई अफ़सर मिले तो उसके बारे में सोच विचार जरूर करें क्योंकि इस से आपको सफलता मिल सकती है आज आर्थिक मामले और निवेश के मामले में आप खुद को सुरक्षित महसूस करेंगे आज किया गया निवेश बिलकुल सुरक्षित है और आपको लगेगा आपकी आर्थिक सिती तो समल ही रही है बल्कि लंबे समय के लिए आपको आमदनी का भी रास्ता मिल गया है हड़ बड़ाहट में कोई फैसला ना लें जैसे चल रही हैं ठीक है आज आप कुछ व्यस्त रहेंगे आप खुद को भी समय नहीं दे पाएंगे आप इसे नजर अंदाज ना करें बल्कि 20 मिनट को आफिस में ही तहलें जरूर उच्च अधिकारी आज आपकी सहायता करने के लिए तयार रहेंगे इसका मतलब ये हो सकता है कि वो आपको सही दिशा दिखाते हुए आपकी जरूरत के अनुसार मदद करेंगे अपने सारे कागजात संभाल कर रखें और जितनी जल्दी हो सके अपना काम करा लें मौके का फायदा उठाएं आज आपका संबंध तूट सकता है संबंध तूटने का कारण बहुत छोटा है वो आप एक नेक साथ से दूर हो सकते हैं शांती से तर्क संगत पैसला करें बस सही रास्ता चुने राशिबनित्हुन, करियर आपको अपने प्रोजेक्टों की देरी पर जो खीज हो रही थी उसका सही कारण आज समझ में आएगा आज सभी प्रोजेक्टों को पूरा करने की कोशिश करें राशिबनित्हुन, फाइन्स आपके खुश मिजाज और जोखिम उठाने की ख्रमता की बदौलत आपको अपने व्यावसाईक और आर्थिक मामलों में लाब मिलेगा परियटन क्षेत्र से आपको कुछ आर्थिक लाब के संकेत हैं तो आपके सामने थोड़े जोखिम भरे मौके भी सामने आएं तो आप उनका फाइदा उठाएं राशिबनित्हुन, हेल्थ ज्यादा तनाव में रहने वाले लोगों को सावधान रहने किया वशकता है अगर आप ज्यादा वज़न से परेशान हैं तो उसे भी कम करें क्योंकि यही आपके लिए लाबदाई है सिर्व शाकाहारी खाना लें और नियमित व्यायाम करें आपको लाब होगा यदि आप साधना को अपने जीवन का नियमित स्थान दें राशिकर्क, ओवर्वियू किसी वृद्ध व्यक्ति से आपके रिष्टे में खटासा सकती है अगर आप किसी बड़े जगडे में फसे हैं तो उसे अब हमेशा के लिए सुलजा दीजिए अपनी जबान पर नियंत्रन रखें वरना अपने कटु शब्दों को लेकर आपको बाद में पश्टाना पढ़ सकता है राशिकर्क, रुमैंस आज आप एक सास के बहुत करीब अपने को खिंचता हुआ पाएंगे इस साथी ने हाल ही में आपसे मदद मागी थी वो अब दोनों के बीच प्रेम की परिस्टियां पनप सकती है आगे बढ़ कर देखिए क्या होता है राशिकर्क, करियर कार्याले में आपसी परिशानी पैदा हो सकती है आज आपको चल रही परिशानी को जेलना होगा जिसने आपको थोड़ा चिर्चड़ा बना दिया है घबराएं नहीं क्योंकि ये रुकावटें अस्थाई हैं और जल्दी ही दूर हो जाएंगी कार्याले में रिश्टे कुछ ठीक नहीं है लेकिन याद रखें कि आप इस बारे में अपने उच्चा धिकारियों को नहीं बता सकते आज थोड़ा हिम्मत जुटा कर अपने आर्थिक मामलों में थोड़ा जोखिम उठाईए कुछ ऐसे कदम उठाईए जिससे आपको आर्थिक सुरक्षा मिले समय बदल रहा है अपने व्यवसाई की नीती भी बदल ये रातो रात माला माल होने की मत सूचिए लेकिन कमाई के लिए कुछ नए रास्ते तो तलाश ये ही आप समझदार भी है और सक्षम भी इसका लाव उठाईए आज थोड़ा संभल कर रहें राशि कर्क हेल्थ नियमित रूप से योग और ध्यान करने से आपके चहरे पर फिर से हसी लोट आएगी योग करने से आप फिर से उर्जावान ही नहीं होंगे बलकि आपके अंदर आत्म विश्वात भी बढ़ेगा योग करने से बढ़ते तनाव पर रोग थाम के साथ साथ गुस्ता भी कम होता है ध्यान रहे आप रोज योग करें ताकि आप फिर से उर्जावान हो जाएं आज आपकी जिंदगी में थोड़ी हलचल सी मची रहेगी ऐसा लगता है जैसे आपके आसपास की परिस्थितियां बिगड रही है वो आपके कारेस्तल पर कुछ अंचाहे बरलाव भी हो सकते है परेशान ना हो सब कुछ ठीक हो जाएगा आप बस अपने कुछ से पर काबू रखें धीरे धीरे सब शान्त होता जाएगा राशी सिंग रोमान्स अपने साथी की वजह से आपकी दयालुता एवं नरम विजाजी अपनी चर्म सीमा पर है आप पाएंगे कि आप आज आध्यात्मिक आकरशक एवं आत्म विश्वास से भरपूर है जिसके कारण आपका साथी शारिरिक एवं भावनात्मक रूप से आपके साथ है आज आप दोनों ही अच्छे वक्ता एवं श्रोता बने जिससे आपका रिष्टा अपनी चर्म सीमा तक पहुँच सके अगर आपकी योजना है तो आज आप कोई नई परियोजना शुरू कर सकते हैं इस दिशा में आज आप अपना पहला कदम बढ़ा सकते हैं अगर आज आप अपने नए काम की शुरुवात करते हैं तो आने वाले समय में आपको लाभी होगा यदि आप सेवा के क्षेतर में काम करते हैं तब आज का दिन विशेश फल देने वाला है आपको ये ध्यान रखना है कि आप अपने व्यापार का सही विज्यापन वविस्तार कर रही है जिसके सही फायदे आपको मिल सकें आज आपको बोनस वो विशेश लाब मिलने की भी संभावना है अगर आप किसी परेशानी से जूज रही हैं तो उसे खत्म करने का समय आ गया है आपका मूद गंभीर तो नहीं रहेगा मगर इससे दूसरे प्रभावित होंगे इसलिए आप आज कुछ समय निकाल कर इसका कारण जानने की कोशिश करें आज आपको अपने आप से ये सवाल करना होगा कि आप क्यूं अपने प्रियजनों से बेकार की बहस कर रही है हो सकता है आप किसी तनाव के कारण ये सब कर रही है आज आप अपने दिमाग को शान्त रखने की कोशिश करें और अपने प्रियजनों को कुछ भी उल्टा सीधा कहने से बचें राशिकन्या, रुमैंस आज आप ऐसे व्यक्ति से मिलेंगे जिसका साथ आपको बहुत खुशी देगा उसका दोस्ताना वह अच्छा सभाव आपको न सिर्फ आकरशित करेगा बलकि आप उसके साथ नजदीकी रिष्टा बनाने की भी सोच सकते हैं हो सकता है कि आप दोनों का जल्दी ही प्रेम संबंद शुरू हो जाए आगे बढ़ने से पहले उसे अच्छी तरह पर रख लें राशिकन्या, करियर आप चाहे ऑफिस में काम करते हैं या फिर स्कूल में पढ़ते हैं आज आप अपने प्रदर्शन को लेकर खुश हो सकते हैं आपके बॉस वो प्रशिक्षक आपकी महनत पर नज़र रखे हुए हैं अपने काम से काम चोरी करके आपको अपने टीचर या बॉस को नाराज नहीं करना चाहिए राशिकन्या, फाइन्स विवसाई में धीमी गती से कामकार चलने के कारण आप आर्थिक रूप से तनाव में घिर सकते हैं लेकिन चिंतित होने से अच्छा है कि अपने विवसाई में सुधार करने की कोशिश करें कई सारी योजनाएं जो अधर में लटकी हैं उन्हें पूरा करने के लिए सबसे जरूरी है कि आप पहले इसके लिए सावधानी पूर्वक योजना बनाएं आपके लिए अच्छा रहेगा कि कोई नया काम शुरू करें इससे पहले उन्हें जरूर पूरा कर लें जो पहले से ही हाथ में हैं संभल कर चलेंगे तो अपने आर्थिक लक्ष को भी पूरा कर लेंगे जो भी हो अच्छे परणाम के लिए अपनी नीतियों को भी थोड़ा बदलना होगा आज आप तनाव को कम रखने की कोशिश करें क्योंकि आपको किसी वजह से तनाव हो सकता है आप गहरी और लंबी सांस लें और योग करें ताकि तनाव कम हो जाएं और आपके घर में अच्छा वातावरन बना रहे आप तनाव के कारण ज्यादा ना सोचा करें क्योंकि परिशानिया तो आती जाती रहती हैं आज शायद आपको अपनी संप्रेशन कला का प्रयोग करके अपने आसपास के लोगों के बीच चल रहे तनाव को कम करना होगा आप उस जगड़े का हिस्सा तो नहीं होंगे लेकिन सुला कराने के लिए आपको एक विचौलिये के रूप में बुलाया जा सकता है आप किसी की तरफदारी न करते हुए सच का साथ देंगे इससे आपके सहकर्मी आपसे बहुत प्रभावित होंगे आज आपके किसी नए व्यक्ति के साथ रिष्टे बनने की प्रबल संभावना है कुछ करने से पहले निश्चित कर लें कि ये सिर्फ आकरशन तो नहीं क्यूंकि उससे आपको बाद में निराशा ही हाथ लगेगी पहली मुलाकात में ज्यादा जजबाती होने की बजाए लंबे रिष्टे की नीव डालने में विश्वास रखें यदि आप अपने आपको कारे के सही प्रवाह में डालना चाहते हैं तब सहकर्मियों से हाथ मिला कर चलना जरूरी है अपने जैसे विचार रखने वाले लोगों के साथ मिलकर आप अपनी प्रदिभा का पूरा प्रदर्शन कर पाएंगे इससे आपको नए विचार और नई तकनीक अपनाने में आसानी होगी राशित उला आर्थिक मोर्चे पर आप किसी के कहे में न पढ़ें अपने दिल की सुनें अब तक आपके अपने किये फैसले अच्छे ही रहे हैं तो फिर खुद पर संदे है कैसा अपने फैसले पर अड़े रहें आपका फैसला सही साबित होगा राशित उला हेल्थ आज कमर से संबंधित किसी भी तरह की लापरवाही न बढ़तें कमर की परेशानी से निजात पाने के लिए आप हलका फुलका व्यायाम या योग भी कर सकते हैं ताकि दर्द से निजात मिल पाए ध्यान रहे कुछ भी ऐसा नहीं करें जिससे आप इस छोटी परेशानी को बड़ा बना दें आज शारिरिक्ष्रम ज्यादा ना करें राशिवरिश्चिक आज आप आत्म विशलेशन के मूड में रहेंगे आप सोचेंगे कि आपने अभी तक जीवन में जो सभलता पाई है वो कितनी महनत से पाई है और भविश्च में आपको क्या करना चाहिए इससे आपके भविश्च में अपने उद्देशों को प्राप्त करने में मदद मिलेगी राशिवरिश्चिक रोमैंस आज आप अपने पार्टनर के साथ वहस से परहेज करें जजबाती होने के कारण आज आपके लिए छोटे छोटे मुद्दे भी तूल पकड़ सकते हैं अपने पार्टनर को शांत करने की कोशिश करें छोटी छोटी समस्याइं खुद दूर हो जाएंगी राशिवरिश्चिक करियर अपनी सूज-बूज से आप सभी व्यावसाइक समस्याओं को आसानी से हल कर सकेंगे आज आपको कोई नया व्यावसाइक अनुबंध भी मिल सकता है शुरुवात में इसको करने में आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन बाद में अपनी समझदारी से आप इन्हें भी हल कर लेंगे आज आपको महसूस होगा कि आपने कुछ वित्तिय परेशानियों से निजात पाली है कहीं से अचानक आये हुए धन के कारण आप राहत महसूस करेंगे आपको अपने धन को लेकर जल्दबाजी में निरणय नहीं लेने चाहिए आपको आने बाले समय के अप्रत्याशित अवसरों के लिए निवेश करना चाहिए आज का आपका वित्तिय भविश्य थोड़ा सा डावाडोल है राशिवरिश्चिक, हेल्थ आपको पाचन क्रिया या फिर पेट से संबंधित कोई परिशानी हो सकती है इसलिए आज ही खाने की आदत को सुधारें ऐसा करने से आपको सेहत मंत्र को पाने में सफलता मिलेगी ये उचित समय है जब आप अपना ध्यान अच्छे स्वास्थ और व्यायाम में लगा सकते हैं आप इस समय का लाव उठाएं इस समय अपने अच्छे स्वास्थ का मजा लें और रोज व्यायाम करें आज आप आत्म विश्लेशन के मूड में है आप सोचेंगे कि आप जिंदगी में कहा तक सफल हुए है और इसके लिए आपको कितनी मेहनत करनी पड़ी है आप ये भी सोचेंगे कि अब आगे जिंदगी आपको कहा ले जाएगी इस आत्म विशलेशन से आपको अपने लक्षों को प्राप्त करने में सफलता मिलेगी अपनी सफलताओं के लिए अपने आपको शाबाशी दीजिए राशिधनू, रुमैंस साथी से मिलने के उपरांत आये परिवर्तनों से अपने साथी को अवगत कराने का यही उत्तम समय है जिसके फलसरूप आप दोनों ही उमंगों से भरपूर जिंदगी का सफर तै करने में सक्षम हो सकेंगे आज आप अपने प्यार का इधार अपने साथी के सम्मुख कर दें आज अपने मार्ग में आने वाली चुनोतियों को स्वीकार करने की कोशिश करें इससे आप अपने नवीन विचारों का प्रयोग कर पाएंगे ध्यान रखें जैसे कि आपके पिछले अनुभव से आज आप यहां तक पहुँचे हैं वैसे ही अपनी इस सफलता से ही आपको अगला काम मिलेगा साथ ही दूसरों से उपर उठने के लिए आपको अपनी संप्रेशन कला में सुधार लाना चाहिए राशिधनु फाइनांस आज आपके लिए फाइदे का दिन है आपको लगेगा कि आज आपकी सभी व्यावसाई की उजनाय काम कर रही है आज किसी नए काम का जोखिम ले सकते हैं आप इसके लिए किसी से सलाह लेने की सोच रही हैं तो पहले निश्चिन्त हो जाईए कि जिससे सलाह ले रही हैं वह इस काम के लिए एकदम ठीक है या नहीं राशिधनु हेल्थ आज सोने से पहले थोड़ी साधना करें ताकि आपके दिमाग को आराम मिले आपके पास बहुत कुछ सोचने को है जिससे आपकी रातें भी आराम दायक नहीं रहेंगी आप सोने में आने वाले विग्ण को दूर करें तभी आप सुबह को ताजा महसूस करेंगे राशि मकर आज आपको अपना ध्यान इधर उधर से हटा कर अपनी जिम्मेदारियों की ओर लगाना चाहिए आप शायद इस समय पार्टी करना चाह रहे हैं लेकिन इस समय आपको अपने परिवार के साथ समय बिताना चाहिए और उनकी परेशानियों पर ध्यान देना चाहिए अपनी प्राथमिक ताय निर्धारित कर लें और अपने काम पर लग जाएं राशि मकर अपने परिवार की ओर से आपके पार्टनर के लिए रजामंदी की बात सुनकर आज आप बहुत खुश होंगे ये हैरत भरी राहत आपके भविश्य को बहुत ज़्यादा सहूलियत देगी खास कर वे जिनके लिए उनके परिवार वालों ने नया पार्टनर खोजा है उनके चुनाव से आप खुश रहेंगे आप शादी और उससे संबंधित अन्य रस्मों के लिए अपने परिवार वालों के सहयोग से तैयारी शुरू कर सकते हैं राशि मकर करियर जहां तक आपके करियर या स्कूली शिक्षा की बात है आपको किसी अच्छे सलाहकार की सलाह अवश्य लेनी चाहिए आज किसी अच्छे सलाहकार द्वारा दी गई सलाह से आपको मदद मिलेगी इसलिए उनसे बात करने में संकोच ना करें लेकिन ध्यान रहे कि सला किसी अच्छे सलाकार से ही ले ताकि आप किसी गलत रहा पर ना चल पड़ें अगर आप विवसाई में हैं तो आज कोई नई योजना शुरू करने से पहले सावधान रहें कोई ऐसा काम तो आज कता ही शुरू न करें जिसमें मूटी लागत आ रही हो क्योंकि आज का दिन ऐसा काम शुरू करने के लिए ठीक नहीं है या तो कोई ऐसा काम शुरू कीजिए जिसमें लागत मामूली हो या फिर अच्छे निवेशक के साथ काम शुरू करने के लिए कुछ दिन रुख जाईए ज्यादा तनाव के कारण आप महसूस करेंगे कि आपने ज्यादा कैलरी ली है इस परेशानी से दूर रहने के लिए आप ज्यादा व्यायाम करें आप सुबह टहलने जा सकते हैं या फिर ट्रेडमिल पर पांच मिनट ज्यादा भाग सकते हैं कुछ भी करके आप वापिस अपने रास्ते पर आ जाएंगे आपका परिवार आपके लिए सहायता का स्रोथ होगा वो आपको हर प्रकार से मदद करने के लिए तयार रहेंगे इसलिए उनकी बात जरूर सुने आपके हित को ध्यान में रखते हुए ही वो आपको सलाह देंगे आज आप किसी सामाजिक या पारिवारिक समारोह में शामिल होंगे यहां आपको एक खास विक्ति मिल सकता है कोई परिवार का व्यक्ति इस से आपका परिचय कराएगा ये स्थान किसी नए विक्ति से मिलने के लिए सुरक्शित और अनुकूल रहेगा क्योंकि वहाँ आपके परिवार वाले भी होंगे आज आप काम और मस्ती दोनों ही कर सकेंगे अपनी विभिन रुचियों को जाने और सोचें कि आप उन्हें काम के साथ कैसे मिला सकते हैं अब आप अपनी रुचियों को अपने काम के साथ मिला कर भी देख सकते हैं अपनी व्यावसाइक वव्यक्तिगत रुचियों को अगर आप काम के साथ मिला कर पूरा करें तो आपको लाभ मिलेगा आज आपको शेर बाजार में निवेश के लिए सोचना चाहिए क्योंकि आज इससे अच्छी आमदनी के संकेत हैं जटपट पैसा कमा कर अमीर होने की न सोचें बलकि सुरक्षित निवेश का विकल्ब जुने जिसमें लाभ होना निश्चित है निवेश करने से पहले इस बात का जायजा ले लें कि इसमें जोखिम कितना है अगर आपने आज सही फैसला लिया तो समझिये अगले 10 साल में आप बड़े सुखी होंगे तनाव के कारण आपकी दिमागी शान्ती चिन जाएगी आप किसी से अपने दिल की बात करें चाहे वो आपकी मदद करे या न करे रुकावटें आपको तनाव देंगी इसलिए चिन्ता न करें और अपनी परेशानियों को दूसरों से बाटें आप कुछ दिनों से समझ नहीं पा रहे कि आपको क्या करना है लेकिन आपकी सोच में सपष्टता आही जाएगी इस अफसर का फायदा उठाते हुए आज आप सभी रुके हुए काम कर लें जल्दी से उन सभी विचारों को एक कागस पर लिखें जो आपके दिमाग में आ रहे हैं वरना हो सकता है आप उन्हें भूल जाएं आज आवशकता है कि आप अपनी भावनाओं को व्यक्त करें अपने साथी के साथ बैठ कर शांत भाव से विचार विमर्श करें जिससे आपकी सोच को अच्छी एवं सही दिशा मिल सके आज सभी वाद विवादों से बचें आज आपको इस बात का एहसास होगा अगर आप परिशान हैं तो इस बारे में अपने बौस से बात करें लेकिन खुद ही ये ना सोच लें कि आप ये काम नहीं कर पाएंगे आप खुद पर आश्चर्य ना करें पैसे की भरपूर आवक दिख रही है बहुत पहले आपने कोई निवेश कर रखा था उससे आज बड़ा लाब मिलने वाला है यह अचानक ही होगा आप खुशी से उचल ही पढ़ेंगे राशी मीन हेल्थ हो सकता है कि आप जिन्हें प्यार करते हैं उनकी सेहत को लेकर आपको भयानक पलों का सामना करना पढ़ जाए चिंता ना करें आप पूरी सावधानी बढ़ते हैं कम से कम आप उन्हें भावनात्मक रूप से तो बांधे रखें